नमस्कार, Prabhasakshi Podcast में आप सभी का स्वागत है। आज के इस Podcast में बात करेंगे कि असम में होगा उग्रवाद का अंत, उल्फा के साथ शांति समझौता ऐतिहासिक क्यों, जानिए अब तक की पूरी कहानी। तो आइए सुनते हैं आज के इस Podcast को, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें, ताकि आप रोज़ ऐसे ही इंटरेस्टिंग और जानकारीपूर्ण Podcast सुन सकें। उल्फा ने शांति समझौते पर हस्ताक्षर किए। United Liberation Front of Assam यानी उल्फा के वार्ता समर्थक गुट ने शुक्रवार को भारत सरकार और असम सरकार के साथ एक ऐतिहासिक त्रिपक्षीय शांति समझौते पर हस्ताक्षर किए। उन्नीस सौ उनासी में स्थापित गैरकानूनी विद्रोही संगठन से समझौता पूर्वोत्तर की शांति के लिए बेहद ही अहम है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शुक्रवार को केंद्र और असम सरकार द्वारा उल्फा के साथ किए गए शांति समझौते की सराहना करते हुए कहा कि यह समझौता राज्य में स्थायी प्रगति का मार्ग प्रशस्त करेगा। मोदी ने कहा, आज का दिन असम की शांति और विकास की यात्रा में एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर है। यह समझौता असम में स्थायी प्रगति का मार्ग प्रशस्त करेगा। मोदी ने एक्स पर अपने पोस्ट में कहा कि मैं ऐतिहासिक उपलब्धि में शामिल सभी लोगों के प्रयासों की सराहना करता हूं। साथ मिलकर हम सब एकता, विकास और समृद्धि के भविष्य की ओर बढ़ रहे हैं। असमिया चिंताओं की जड़ें। असमिया लोगों की अपनी अनूठी संस्कृति और भाषा और पहचान की एक मजबूत भावना है। हालांकि 19वीं सदी की शुरुआत में जैसे ही क्षेत्र की चाय, कोयला और तेल अर्थव्यवस्था ने हर जगह से प्रवासियों को आकर्षित किया, स्वदेशी आबादी असुरक्षित महसूस करने लगी। विभाजन और उसके बाद तत्कालीन-पूर्वी पाकिस्तान से राज्य में शरणार्थियों के पलायन से यह और भी बदतर हो गया। संसाधनों के लिए प्रतिस्पर्धा आसमान छू गई, जिसके परिणामस्वरूप छह साल लंबा जन आंदोलन शुरू हुआ। अंततः 1985 में असम में विदेशियों की समस्या का संतोषजनक समाधान खोजने के उद्देश्य से असम समझौते पर हस्ताक्षर किए गए। हालांकि इन सबके बीच भीमाकांत बुरागोहेन, अरविंद राजखोवा, अनुप चेतिया, प्रदीप गोगोई, भद्रेश्वर गोहेन और परेश बरुआ के नेतृत्व में अधिक कट्टरपंथी विचारकों के एक समूह ने 7 अप्रैल उन्नीस सौ उनासी को उल्फा का गठन किया। जून उन्नीस सौ उनासी में सदस्यों ने संगठन का नाम, प्रतीक, ध्वज और संविधान पर चर्चा करने के लिए मोरन में बैठक की। इनकी मांग असम को अलग देश बनाने की थी। उल्फा के संस्थापक भारतीय राज्य के खिलाफ सशस्त्र संघर्ष के माध्यम से एक संप्रभु असमिया राष्ट्र की स्थापना करना चाहते थे। 1980 में कांग्रेस के राजनीतिज्ञों, राज्य के बाहर के व्यापारिक घरानों, चाय बागानों और सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनियों, विशेषकर तेल और गैस क्षेत्र को निशाना बनाकर अपनी ताकत बढ़ानी शुरू की। 1985 से 1990 में प्रफुल्ल कुमार महंत के नेतृत्व वाले असम गण परिषद सरकार के पहले कार्यकाल के दौरान असम में अशांति की स्थिति पैदा हो गई और उल्फा ने रूसी इंजीनियर सरगेई को अगवा किए जाने सहित जबरन वसूली और हत्याओं की घटनाओं को अंजाम दिया। साथ ही भारतीय राज्य की प्रतिक्रिया भी संयमित नहीं रही। 1990 में केंद्र ने ऑपरेशन बजरंग शुरू किया, जिसके परिणाम स्वरूप 1221 उल्फा विद्रोहियों को गिरफ्तार किया गया। असम को अशांत क्षेत्र घोषित किया गया, राष्ट्रपति शासन लगाया गया और सशस्त्र बल विशेष अधिकार अधिनियम लागू किया गया। 31 जनवरी उन्नीस सौ इक्यानवे को ऑपरेशन बजरंग बंद किया गया। जनवरी उन्नीस को तत्कालीन प्रधानमंत्री चंद्रशेखर ने राज्यसभा को सूचित किया कि यदि उल्फा राजनीतिक वार्ता की इच्छा व्यक्त करता है तो केंद्र सरकार आवश्यक कदम उठाएगी। उल्फा ने जवाब दिया कि जब तक सैन्य अभियान और राष्ट्रपति शासन जारी रहेगा, तब तक कोई बातचीत संभव नहीं है और असम की संप्रभुता की उनकी मांग पर कोई समझौता नहीं होगा। जून उन्नीस सौ इक्यानवे में हितेश्वर सैकिया के नेतृत्व वाली कांग्रेस सरकार ने सत्ता संभाली। सितंबर उन्नीस सौ इक्यानवे में ही उल्फा के खिलाफ ऑपरेशन राइनो शुरू किया गया। मार्च उन्नीस सौ बानवे में उल्फा दो गुटों में विभाजित हो गया और एक वर्ग ने आत्मसमर्पण कर दिया और खुद को आत्मसमर्पित उल्फा के रूप में संगठित किया। उन्नीस सौ छियानवे में असम गण परिषद में लौटी प्रफुल्ल कुमार महंत दूसरी बार मुख्यमंत्री बने। जनवरी उन्नीस सौ सत्तानवे में उल्फा के खिलाफ समन्वित रणनीति और संचालन के लिए मुख्य सचिव की अध्यक्षता में सेना, राज्य पुलिस और अर्धसैन्य बलों से युक्त एकीकृत कमान का गठन किया गया। उन्नीस सौ सत्तानवे से 2000 के बीच कथित तौर पर सल्फा द्वारा उल्फा उग्रवादियों के परिवार के सदस्यों की हत्याएं की गईं। दिसंबर 2003 में पड़ोसी देश में उल्फा और अन्य पूर्वोत्तर उग्रवादियों के शिविरों को बंद करने के लिए रॉयल भूटान सेना द्वारा ऑपरेशन ऑल क्लियर शुरू किया गया। 2004 में उल्फा सरकार से बातचीत के लिए राजी हुआ। शांति की ओर। सितंबर 2005 में उल्फा ने 11 सदस्यीय पीपुल कंसल्टेटिव ग्रुप का गठन किया। जून 2008 में उल्फा की 28वीं बटालियन के नेताओं ने एक तरफा युद्ध विराम की घोषणा की। दिसंबर 2009 में अरविंद राजखोवा सहित उल्फा के शीर्ष नेताओं को बांग्लादेश में गिरफ्तार किया गया, भारत निर्वासित किया गया और गुवाहाटी की जेल में बंद कर दिया गया। दिसंबर 2010 में जेल में बंद उल्फा नेता ने सरकार से बातचीत का आग्रह करने के लिए सिटीजन फोरम बनाया, जिसमें बुद्धिजीवियों, लेखकों, पत्रकारों और पेशेवरों को शामिल किया गया। 2011 में राजखोवा और जेल में बंद अन्य नेता रिहा हुए। उल्फा दो गुटों में विभाजित हो गया। राजखोवा का नेतृत्व वाला उल्फा समर्थक वार्ता और परेश बरुआ के नेतृत्व वाला उल्फा स्वतंत्र रहा। 2012 में उल्फा ने सरकार को बारह सूत्रीय मांग पत्र सौंपा। आज के लिए इतना ही। अगले पॉडकास्ट में किसी और मुद्दे पर देंगे आपको विस्तृत जानकारी। तब तक के लिए जुड़े रहें Prabhasakshi के साथ।